Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि आप सावन के महीने में गमले की मिट्टी से ही पार्थिव शिवलिंग यानी कि मिट्टी का शिवलिंग बनाकर रोज़ कैसे पूजा करें और विसर्जन कैसे करें। फ्रेंड्स, सावन के महीने को भगवान शिव का प्रिय मास माना जाता है। यही कारण है कि इस महीने में महादेव की पूजा आराधना का विशेष महत्व होता है। भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए श्रद्धालु सामर्थ्य अनुसार व्रत, उपवास, पूजन, अभिषेक आदि करते हैं। इस माह में की गई उपासना का विशेष फल भक्तों को प्राप्त होता है। फ्रेंड्स, आपको सावन के महीने में मिट्टी के शिवलिंग की पूजा करने के लिए, शिवलिंग बनाने के लिए चिकनी मिट्टी की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से किसी भी गमले की मिट्टी को निकालकर शिवलिंग बनाकर पूजा कर सकते हैं। ये मेरे बेलपत्र के गमले की मिट्टी है, थोड़ी रेतीली सी है ये मिट्टी, मैं इसी से शिवलिंग बना रही हूँ। फ्रेंड्स, ये मिट्टी का शिवलिंग, पार्थिव शिवलिंग कैसे बनाया जाता है, इसका ऑलरेडी मैं चैनल पर वीडियो डाल चुकी हूँ। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हमारा शिवलिंग बनकर रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। अब मैं आपको इसकी पूजा अर्चना करके दिखाऊंगी। इसके बाद हम एक चौकी ले लेंगे। चौकी पर आप चाहें तो कोई सफ़ेद कपड़ा या पीला कपड़ा बिछा सकते हैं या फिर आप ऐसे थाली रखकर पूजन कर सकते हैं। आप थाली स्टील की भी ले सकते हैं, पीतल की भी ले सकते हैं या फिर कांसे की भी। कोई शुद्ध बर्तन होना चाहिए, शुद्ध बर्तन ले लीजिए। इसके बाद हम थाली में पीले चंदन से स्वास्तिक बना लेंगे, क्योंकि रोली और हल्दी से हम स्वास्तिक नहीं बनाएंगे। रोली और हल्दी शिव जी की पूजा में प्रयोग में नहीं लिया जाता है। रोली हल्दी शिव जी की पूजा में निषेध मानी जाती है। स्वास्तिक पर थोड़े से अक्षत रख देंगे। अब हम स्वास्तिक पर भोलेनाथ को विराजमान कर लेंगे। बेलपत्र का आसन हमने पहले से ही भोलेनाथ को दिया हुआ है। सबसे पहले हम भोलेनाथ को गंगा जल से स्नान कराएंगे। इसके बाद दूध की एक धार से भगवान भोलेनाथ को स्नान कराएंगे। इसके बाद हम शुद्ध जल लेंगे। शुद्ध जल में हम पीला चंदन, अक्षत और फूल डालेंगे और यदि आपके पास गुलाब जल है तो वो आप डाल लीजिए। यहाँ पर हम भोलेनाथ को थोड़ा सा शहद समर्पित करेंगे। यदि आपके पास गुलाब जल और शहद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम शुद्ध जल से स्नान कराएंगे और शुद्ध जल से स्नान कराते समय ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करेंगे। फ्रेंड्स, शिव जी को जल चढ़ाते समय आप एक बात का विशेष तौर पर ध्यान रखना, पूरा एक लोटा भर के शुद्ध जल से स्नान कराया जाता है, आधे लोटे से स्नान नहीं कराया जाता है। यदि आप मिट्टी के शिवलिंग को जल से स्नान करा रहे हैं तो आप छोटा पात्र भी ले सकते हैं। इसके बाद हम दीप प्रज्वलित कर लेंगे फूलों का आसन देकर और भगवान को धूप दीप दिखा देंगे। इसके बाद हम शिव जी को पीले चंदन से तिलक करेंगे और अच्छा समर्पित करेंगे।
इसके बाद हम चावल समर्पित करेंगे। ध्यान रखिए, चावल कहीं से टूटे फूटे नहीं होने चाहिए। इसके बाद हम काले तिल और सूखी भांग समर्पित करेंगे। इसके बाद वस्त्र रूपी कलावा समर्पित करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर भोलेनाथ को जनेऊ भी चढ़ा सकते हैं। इसके बाद हम बेलपत्र समर्पित करेंगे। बेलपत्र को हम उल्टा समर्पित करेंगे, चिकनी तरफ नीचे रखेंगे और उल्टी तरफ ऊपर, और डंडी को हम पीछे से ठोंठ को तोड़ देंगे। फ्रेंड्स, यदि आपके पास कोई भी शिवजी की पूजा की सामग्री नहीं है तो आप सिर्फ बेलपत्र चढ़ाकर भी शिवजी की पूजा कर सकते हैं। इसके बाद आप शिव जी को फूल समर्पित कर सकते हैं। फूल आप धतूरे के भी चढ़ा सकते हैं, आंकड़े के भी चढ़ा सकते हैं, या फिर आपके पास कोई फूल नहीं है तो आप बिना फूलों के भी शिव जी की पूजा कर सकते हैं। इसके बाद हम इत्र समर्पित कर देंगे। यदि आपके पास इत्र नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम भोग समर्पित करेंगे। भोग में हम गोला मिश्री का भी भोग लगा सकते हैं, मिश्री और शक्कर का भी भोग लगा सकते हैं, क्योंकि पूरे सावन हमें इसी तरह से पूजा करनी है, क्योंकि रोज़ रोज़ पॉसिबल नहीं हो पाता है कि बाज़ार से मिठाई लाकर भोग लगाना। इसके बाद आप कोई भी ऋतुफल का भी भोग लगा सकते हैं। भोग लगाने के बाद थोड़ा सा जल समर्पित करेंगे। रोली, चंदन और पुष्प से दीपक का पूजन करके हम आरती कर लेंगे। पहले हम गणेश भगवान की आरती करेंगे, फिर हम भोलेनाथ की आरती करेंगे और माता पार्वती की आरती करेंगे। इसके बाद हम भगवान को आरती देंगे, खुद भी सब परिवार आरती ग्रहण करेंगे और भगवान से क्षमा याचना करेंगे कि पूजा में जाने अनजाने में हुई गलती के लिए भगवान हमें क्षमा करें। जब हमारा पूजा में दीपक शांत हो जाएगा उसके बाद हम शिवलिंग का विसर्जन करेंगे। अब हमारा दीपक भी शांत हो चुका है, अब हम शिवलिंग का विसर्जन कर देंगे। इसी थाली में हमने पूजा की है, हम इसी थाली में शिवलिंग का विसर्जन करेंगे। इसके बाद हम शिवलिंग को विसर्जन करने के लिए शिवलिंग पर हम शुद्ध जल डालेंगे और इतना डालेंगे कि शिवलिंग हमारी जो है डूब जाए और पानी में पिघल जाए। जब भी आप शिवलिंग का विसर्जन करें तो किसी गहरे और बड़े पात्र में करें। इसके बाद हम शिवलिंग के चरण स्पर्श कर लेंगे। चरण स्पर्श करने के बाद ही आप शिवलिंग का विसर्जन करें। और ये जो प्रसाद रखा है फल का और गोला मिश्री का, इसे हम सभी परिवार के सदस्यों में बांट लेंगे और खुद भी ग्रहण कर लेंगे। इसके बाद मैं शिवलिंग का विसर्जन करूंगी। और शिवलिंग का विसर्जन आप तुलसी के गमले के अलावा किसी भी पेड़ पौधे के गमले में कर सकते हैं। मैंने बेलपत्र की मिट्टी से ही शिवलिंग बनाया था, मैं उसी के पेड़ के नीचे शिवलिंग का विसर्जन करूंगी। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और यदि आप हमारे चैनल राइट चॉइस Neeraj पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।